नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों मेरे पास इस समय है Jabalpur ARO का आर्मी का जीडी का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन के पेपर के लिए जो है वो डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों ये कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए हुए होते हैं फर्स्ट पेज पे, तो जल्दी से हम चलते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। तो ये देखिए दोस्तों सेट ए आपके सामने आ चुका है। Soldier general duty Jabalpur ARO का ये आर्मी जीडी का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है। तो चलिए दोस्तों बिना समय गवाए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है आपका, how many countries are members of SAARC. SAARC के सदस्य देश कितने हैं? ठीक है, जो सार्क है दोस्तों उसके सदस्य देश कितने हैं? तो क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन ए आठ। सार्क दोस्तों, सार्क में सदस्य देशों की संख्या कितनी है? आठ है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, East India Company was formed in which year? East India Company की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर है आपका ऑप्शन बी सोलह सौ। इकतीस दिसंबर सन सोलह सौ में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई थी। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दें कि हमारे चैनल पर इसी तरह से आर्मी के ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर्स की जो है वो आपके लिए PDF फाइल के द्वारा हम आपको ये क्वेश्चन पेपर कराते हैं और बड़ी मुश्किल से मैं आपको ये PDF फाइल लेकर आता हूं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना और अगर चैनल पर नए हैं और आर्मी में भर्ती होना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं। Bastar is located in which state of India? Bastar Bharat के कौन से राज्य में स्थित है? काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, काफ़ी बार मैंने आपके लिए इस क्वेश्चन को कराया है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर होगा ऑप्शन बी छत्तीसगढ़। ठीक है, बस्तर जो है वो भारत के छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है, जिसमें दोस्तों हाल ही में अभी नक्सल अटैक भी हुआ है बीजापुर में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलते हैं। Which river is known as Singhi Khamban in Tibet? ठीक है, किस नदी को तिब्बत में सिंघी खम्बन के नाम से जाना जाता है? तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर होगा ऑप्शन डी सिंधु। ठीक है, सिंधु नदी जो है उसके लिए तिब्बत में दोस्तों सिंघी खम्बन के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा, इंदिरा गांधी गोल्ड कप किस खेल से संबंधित है? Indira Gandhi gold cup is associated with which sport? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए हॉकी। ठीक है, इंदिरा गांधी गोल्ड कप जो है वो हॉकी से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, What is the term of Rajya Sabha members? तो जो राज्यसभा मेंबर्स होते हैं, राज्यसभा के सदस्य होते हैं, उनका कार्यकाल कितना होता है? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी छह साल। राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं दोस्तों, उनका जो कार्यकाल होता है वो होता है छह साल का। ठीक है, एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये बहुत बार आपके एग्जाम्स में पूछा जाता है। Pele is associated with which sport? Pele किस खेल से संबंधित हैं? तो दोस्तों पेले जो है वो एक महान फुटबॉलर हैं और ये फुटबॉल से संबंधित हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए फुटबॉल। ठीक है, सेवन क्वेश्चंस हो चुके हैं, एट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों आप सभी को बता दें कि वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एआरओ जबलपुर का आर्मी जीडी का ये ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो आपको पसंद आए और आप आर्मी में भर्ती होना चाहते हैं सच में, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए आर्मी की भर्ती से संबंधित और आपके लिए आर्मी के क्वेश्चंस पेपर, बिल्कुल ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर हम आपको लेकर आते रहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एट है हमारा आज का, where is the headquarter of World Bank? विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी वॉशिंगटन डीसी। विश्व बैंक का जो मुख्यालय है वो वॉशिंगटन डीसी में स्थित है और वॉशिंगटन डीसी कहाँ पर है दोस्तों? अमेरिका में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, which place is related to outbreak of the revolt of 1857? ठीक है, कौन सा स्थान अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत से संबंधित है? तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो शुरू हुई थी वो हुई थी मेरठ से। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर होगा option C Meerut. Question number दस है, who was the first Nobel prize of winner of India? Nobel पुरस्कार जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो दोस्तों नोबेल पुरस्कार जीतने वाले प्रथम भारतीय थे रविंद्रनाथ टैगोर। तो क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर होगा ऑप्शन सी रविंद्रनाथ टैगोर। अभी चलते हैं हम ग्यारह नंबर क्वेश्चन की तरफ। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है हमारा, भारतीय सैन्य अकादमी कहाँ पर स्थित है? इंडियन मिलिट्री एकेडमी जिसको हम आईएमए बोलते हैं, आईएमए कहाँ पर स्थित है? तो आईएमए स्थित है दोस्तों कहाँ पे? देहरादून। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही आंसर होगा option B Dehradun. Question number बारह है, which country sent man to the moon first? सबसे पहले चाँद पर किस देश ने मनुष्य को भेजा था? तो क्वेश्चन नंबर बारह का सही आंसर है आपका ऑप्शन ए अमेरिका। और सबसे पहले चाँद पर कौन गया था? नील आर्मस्ट्रॉन्ग। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर बारह का सही answer option A America. Question number तेरह की तरफ चलते हैं, Sardar Sarovar project is on which river? Sardar Sarovar परियोजना किस नदी पर है? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर तेरह का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी नर्मदा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, how many members were there in drafting committee of the constitution? ठीक है, संविधान सभा की संविधान सभा की ड्राफ्टिंग कमेटी में कुल कितने सदस्य थे? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी सात सदस्य, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, और लास्ट क्वेश्चन को बताने से पहले मैं आपको दिखा दूं, ये सेक्शन बी है जिसमें 16 से 30 क्वेश्चन तक हैं। इस क्वेश्चन, इस सेक्शन के लिए मैं कल की वीडियो में कराऊंगा। तो दोस्तों पूरे क्वेश्चन करने के लिए, पूरा क्वेश्चन पेपर हल करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 15 है, in which state of India is Jodhpur located? Jodhpur Bharat के किस शहर में, किस राज्य में स्थित है? तो जोधपुर जो है दोस्तों वो भारत के राजस्थान राज्य में स्थित है, ठीक है। तो ये थे 15 क्वेश्चंस। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और कल हम दोस्तों इस वीडियो का पार्ट टू कंटिन्यू रखेंगे सेक्शन बी, जिसमें सामान्य विज्ञान के 16 से 30 क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना। और आप देख रहे थे यहाँ पे दोस्तों एआरओ जबलपुर का ओरिजिनल पेपर आर्मी जीडी का, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए कल फिर मिलेंगे इसी वीडियो का पार्ट सेकंड लेकर, यानी कि सेक्शन बी लेकर। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।